नमस्कार, NEXT9NEWS में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। दिल्ली के पूर्व deputy cm manish sisodia जो इस वक्त तिहाड़ जेल में बंद है, क्या ManishSisodia को बड़ी राहत मिलती हुई राउज एवेन्यू कोर्ट से मिलती हुई नजर आ सकती है? ManishSisodia की अगर बात करें तो कई बड़े मामलों में ManishSisodia इस वक्त फंसते हुए नजर आ रहे हैं। न केवल दिल्ली आबकारी नीति से जुड़ा शराब घोटाला, बल्कि आपको बता दें कि अब ManishSisodia का नाम क्लासरूम घोटाले में भी फंसता हुआ नजर आ रहा है। और अब आपको बता दें कि यहां पर लोकायुक्त ने सीधे-सीधे ManishSisodia को नोटिस जारी कर दिया है। और अब ऐसे में सवाल ये बन रहा है कि क्या ManishSisodia को राहत मिलती हुई नजर आएगी या नहीं। वहीं दूसरी ओर अगर शराब घोटाले की बात करें तो जानकारी दे दें कि शराब घोटाले मामले में ManishSisodia की न्यायिक हिरासत को बढ़ा दिया गया राउज एवेन्यू कोर्ट के द्वारा, इस आधार पर कि अगर ManishSisodia को जमानत दी जाती है तो वो सबूतों के साथ छेड़छाड़ कर सकते हैं। सवाल लगातार ये बनता हुआ नजर आ रहा है कि ManishSisodia अगर वाकई में आरोपी हैं, अगर वाकई में उन्होंने घोटाला किया है तो फिर आखिरकार सबूत कहाँ हैं? ED आखिरकार अभी तक क्यों सबूत नहीं जुटा पाई है? ये सवाल लगातार आम आदमी पार्टी पूछती हुई नजर आ रही है। आम आदमी पार्टी की अगर बात की जाए तो वो बार-बार कहते हुए नजर आ रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल और उनकी सरकार को गिराने के लिए ये पूरी साजिश की जा रही है भारतीय जनता पार्टी द्वारा। हाल ही में यहां पर खुलासा किया गया कि आम आदमी पार्टी के सात एमएलए को 25 करोड़ रुपए देने का ऑफर दिया गया है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, क्योंकि जब जेल भेजकर नेताओं को डराया नहीं जा सका, उन्हें पार्टी से निकलवाया नहीं जा सका, तो अब उन्हें ऑफर दिया जा रहा है। और ऐसा ही खुलासा कुछ समय पहले अरविंद केजरीवाल ने ManishSisodia को लेकर भी किया था। अरविंद केजरीवाल ने साफ तौर पर कहा था कि एक-एक नेताओं के साथ बीजेपी ने संपर्क बनाया और कोशिश की कि उन्हें अपनी पार्टी में कर ले, लेकिन जब ऐसा नहीं कर पाए तो फर्जी घोटालों में फंसा दिया गया। अब ऐसे में तमाम सवाल बनते हुए अब ED को लेकर भी नजर आ रहे हैं, जहां एक और ED बार-बार कहती है कि अगर ManishSisodia जेल से बाहर निकलते हैं तो वो सबूतों के साथ छेड़छाड़ कर सकते हैं, लेकिन जब उसी ED से सबूत अदालत मांगती है तो ED खाली हाथ नजर आती है। ऐसे में सवाल ये बन रहा है कि जिस तरह से कई बार ED को फटकार ManishSisodia से जुड़े इस मामले में अदालत द्वारा लगाई गई है, क्या 5 फरवरी को इन तमाम चीजों को देखते हुए अब राउज एवेन्यू कोर्ट ManishSisodia को बड़ी राहत यहां पर देता हुआ नजर आ सकता है, जिसके कयास लगातार लगाए जा रही हैं। क्या लगता है आपको? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए NEXT9NEWS के साथ।